Okay guys, तो ये आज के दिन का पहला वीडियो है। अगर आपने कल के वीडियोस को नहीं देखा है और देखना चाहते हो तो जा करके देख सकते हो, आपको चैनल पर मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अ, सबसे पहले तो यार सब्सक्राइब कर लेना चैनल को एंड बेल आइकन प्रेस करके डेफिनेटली ऑल पे सेट कर लेना। दूसरी बात, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कमेंट रिक्वेस्ट के बारे में। तो अगर आपको किसी भी तरह से कोई डाउट है आप कमेंट कर सकते हो एंड हमें बता सकते हो कि मेरा ये क्वेश्चन है एंड मुझे ये डाउट है, मुझे इस स्टॉक के बारे में ये जानना है, मुझे बिजनेस जानना है, फंडामेंटल जानना है, टेक्निकल जानना है। अगर आपका और भी कोई यूनिक डाउट है वो भी चीज़ आप बता सकते हो। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस कमेंट रिक्वेस्ट के बारे में। इन्होंने कहा हुआ है कि technical analysis इनको चाहिए Indo count Industries का, तो बात करेंगे इसके टेक्निकल्स के बारे में। लेकिन उससे पहले यहाँ पे सबसे पहले तो आप देख लो, ये है Indo count Industries. यहाँ पे इसके मार्केट कैप को आप देख सकते हो, पाँच हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप है। और इसके साथ ही ये जो एक स्मॉल कैप कंपनी है, रिस्क बहुत ही ज़्यादा है इस कंपनी में, तो आपको ये चीज़ भी देखना है कि रिस्क कितना है। ज़्यादा रिस्क है, बहुत ज़्यादा रिस्क है, लेकिन हाँ रिस्क के साथ आपको रिटर्न्स भी मिलेगा ऑब्वियसली, तो ये चीज़ है। एंड रिकमेंडेशन uh, बिल्कुल भी नहीं है किसी भी तरह का कोई, मैं आपको रिकमेंडेशन कॉल टिप नहीं प्रोवाइड कर रहा हूँ। सिर्फ और सिर्फ ये जो वीडियो है वो एजुकेशनल पर्पज़ के ऊपर है। एंड uh, एक और बात, एंड हाँ एक और चीज़, जैसे मैंने आपको कहा ये स्मॉल कैप है, तो स्मॉल कैप में आपको बिजनेस फंडामेंटल्स एंड टेक्निकल्स तीनों ही आपको पता होने चाहिए। और इस वीडियो में जैसे मैंने आपको दिखाया, मैं टेक्निकल्स के बारे में बात करने वाला हूँ। सवाल आता है बिजनेस एंड फंडामेंटल्स का क्या, तो मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। आपको सर्च करना है Young Screener Indo count Industries, तो यहाँ पे जो है ये वीडियो आ जाएगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो Indo count Industries जो है एक महीना पहले ही मैंने अपलोड किया हुआ है। तो इस वीडियो को आप जा करके ज़रूर देखना, पंद्रह मिनट के आसपास का वीडियो है। इसमें मैंने बिजनेस, फंडामेंटल और टेक्निकल तीनों को ही बताया हुआ है। बट हाँ टेक्निकल्स तो चेंज होता है, तो मैं इसको तो बता ही रहा हूँ फिर से। बिजनेस फंडामेंटल के लिए आप ये वीडियो डेफिनेटली देख सकते हो। इसका लिंक मैं आपको आई बटन पे एंड वीडियो के एंड स्क्रीन में दे दूंगा। देखो यार अगेन अगर आपको मेरा वीडियो नहीं देखना, कोई और वीडियो भी जा करके अगर आप चाहो डेफिनेटली देख सकते हो। बट बस बात इतनी है कि आपको सिर्फ और सिर्फ इसके बिजनेस के बारे में पता होना चाहिए, किसका बिजनेस क्या है, कंपनी क्या करती है, कैसी काम करती है। मतलब यार ऑब्वियसली मैं जो है सोना सोने का व्यापारी हूँ मान के चलते हैं, बट अगर मैं उससे आर ओ ई निकाल नहीं पा रहा हूँ, अगर मैं उससे प्रॉफिट कर ही नहीं पा रहा हूँ तो क्या फ़ायदा, अगर मैं सामान बेच ही नहीं पा रहा हूँ तो क्या फ़ायदा। तो ये भी देखना ज़रूरी है फंडामेंटल में, इस वीडियो को जा करके देख सकते हो। अब मैं वापस से एकदम टॉपिक पे आऊँगा, टेक्निकल्स पे आ गया हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे मैंने बहुत सारे लाइन्स वाइन्स बनाए हुए हैं। पहली बात, अगर आप नए हो वीडियो में, अगर आपको नहीं पता हो, ये जो है ये है वीक सपोर्ट और रेजिस्टेंस, ठीक है। जैसे इस केस में ये जो है एक रेजिस्टेंस के जैसा काम कर रहा है, तो ये वीक रेजिस्टेंस है। ये जो है ये वाला, ये है वीक सपोर्ट, मतलब जो सॉरी वीक सपोर्ट मतलब जो भी ब्लू में है वो वीक है, और ऊपर होगा तो रेजिस्टेंस, नीचे होगा तो सपोर्ट। जो ब्लैक में है वो स्ट्रांग है, ऊपर होगा तो रेजिस्टेंस, नीचे होगा तो सपोर्ट। जो बॉक्स है वो बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। तो इस तरह से आप समझ सकते हो कि बॉक्स बहुत स्ट्रांग, Black line strong, blue line weak. Weak मतलब क्या कि वहां पे हो सकता है थोड़ा रुके बट ब्रेक कर लेगा। स्ट्रांग मतलब क्या कि वहां पे जो है उससे रेजिस्टेंस ले लेगा, ब्रेक नहीं कर पाएगा। और स्ट्रांग मतलब ये बॉक्स मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जो है बहुत बार रेजिस्टेंस लेगा, बार बार नीचे आएगा, बार बार रेजिस्टेंस लेगा, नीचे आएगा, हो सकता है कंसोलिडेट करके और रेजिस्टेंस ले ले। मतलब आप समझ सकते हो अगेन, बहुत सिंपल है, कुछ ज़्यादा ऐसा भी नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। एंड यहाँ पे सबसे पहले तो आप देख सकते हो स्टॉक क्या कर रहा था, मैं आपको थोड़ा फंक्शन बताता हूँ। ये जो है बार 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 ऐसे ऐसे कंसोलिडेट करके धीरे धीरे ट्रेंड में ऊपर जा रहा था। फिर अचानक से एक आ, मतलब एक बड़ा कैंडल बना, एक ग्रीन कैंडल बना, मोमेंटम आया, स्टॉक ऊपर गया। यहाँ पे जो है इसने बैक टेस्टिंग किया, मतलब सॉरी बैक टेस्ट कर रहा हूँ, रिटेस्टिंग किया, इसने रिटेस्ट किया अपने लेवल को, जो रेजिस्टेंस था वो सपोर्ट बना एंड उसके बाद ये फिर ऊपर गया, यहाँ पे आकर के फंस गया। अब क्यों फंसा, अगर आप पीछे जा करके देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा छोटा सा रेजिस्टेंस जो कि पहले बहुत पहले सपोर्ट हुआ करता था, उसके बाद थोड़ा दिन बाद फिर से सपोर्ट बना। मतलब ये जो है वीक है क्योंकि बार बार ये ब्रेक भी हो रहा है, लेकिन बार बार ये जो है सपोर्ट भी प्रोवाइड कर रहा है कहीं ना कहीं, या रेजिस्टेंस भी प्रोवाइड कर रहा है, तो इसी वजह से ये वीक है, आप समझ रहे हो। तो इसीलिए इसका टूटने का चांस बहुत ज़्यादा है। तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे ये कंसोलिडेट कर रहा है। सवाल आता है कि आगे क्या होगा एंड ये लाइन्स का क्या काम है। सबसे पहली बात, ये कंसोलिडेट कर रहा है, इससे इस, इसमें बहुत ज़्यादा चांस है कि ये, ये ब्रेक करते हैं यहाँ से, ठीक है, या ऊपर चला जाए या थोड़ा देखो कंसोलिडेट तो कर ही रहा है, या तो ये ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पे जो है कंसोलिडेट करता ही रहेगा। तो यहाँ पे अभी कंसोलिडेट कर रहा है, अगर ये ऊपर गया तो यहाँ पे ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस क्यों है मैं आपको दिखा देना चाहूंगा। यहाँ पे आप पीछे जा करके देखो, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था पहले, फिर दो रेजिस्टेंस, फिर यहाँ पे सपोर्ट बना, दो मतलब नंबर टू नहीं, ये एक हुआ, यहाँ पे इसने दो बार रेजिस्टेंस लिया, ठीक है, उसके बाद सपोर्ट बना, उसके बाद ये फिर से रेजिस्टेंस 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 रेजिस्टेंस, आप देख लो कितनी बार रेजिस्टेंस सपोर्ट है यहाँ पे। तो इसी वजह से ये बहुत स्ट्रांग है, तो इसमें आपको डेफिनेटली थोड़ा देखना है, ठीक है। अब अगर ये ऊपर जाएगा तो यहाँ पे रेजिस्टेंस लेगा, हो सकता है यहाँ से फिर से नीचे आ जाए, यहाँ पे आ जाए फिर से रिटेस्ट करने के लिए, फिर यहाँ पे सपोर्ट लेकर के फिर ये ऊपर जाएगा, हो सकता है थोड़ा यहाँ पे फंस भी जाए और उसके बाद बहुत दिन बाद ब्रेकआउट दे, ठीक है, या तो कुछ दिन बाद ब्रेकआउट दे। और अगर बहुत मोमेंटम रहा, मतलब मान लो इसने जो है थोड़ा कंसोलिडेट किया, फिर जो है रिजल्ट आ गया क्वार्टर, सितंबर क्वार्टर का, और इसने जो है बहुत अच्छा रिजल्ट किया, तो ये फट से ब्रेकआउट दे देगा, ठीक है। अब बात आती है अगर ये नीचे जाए तो क्या होगा। अगर ये नीचे जाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसका रेजिस्टेंस था, जो सपोर्ट बना था, वहां से ये फिर से सपोर्ट लेगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा और उसके बाद जो है ब्रेक कर देगा, क्योंकि यार अगेन ये उतना स्ट्रांग नहीं है तो ज़्यादा ये रोक नहीं पाएगा। एक और चीज़ है, अगर ये ज़्यादा यहाँ पे रुकता है तो आप समझ जाओ जितना ये यहाँ पे रुकेगा इसका ब्रेक होने का चांस, ब्रेकआउट होने का चांस उतना ही ज़्यादा है और ब्रेक डाउन होने का चांस उतना ही कम है। क्यों? क्योंकि अगर इसको ब्रेक डाउन करना ही होगा ना, अगर इसको नीचे ही आना होगा तो ये नीचे ही आ जाएगा, इतना वेट नहीं करेगा, आप समझ रहे हो, ये चीज़ है। और एंड अगर ये नीचे आता है तो यहाँ पे मैंने बताया कि यहाँ पे अगर रुकेगा तो ऐसा होगा। अगर ये इसको भी ये ब्रेक कर देता है, मान के चलते हैं कि इसको भी इसने ब्रेक कर दिया, देखो रेजिस्टेंस था पीछे भी, अगर आप जा करके देखोगे काफ़ी रेजिस्टेंस है और मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये देख सकते हो, हाँ तो ये देख लो, रेजिस्टेंस नहीं सॉरी सपोर्ट है पीछे, बाद में ये जो सपोर्ट है, ये सब जो सपोर्ट है ये बाद में जाकर के रेजिस्टेंस बना, तो इसी वजह से ये जो है ये भी काफ़ी स्ट्रांग है, तो इसको भी ब्रेक करना मुश्किल है, ये भी एक बहुत स्ट्रांग सपोर्ट है। लेकिन फिर भी अगर ये ब्रेक होता है तो क्या, तो अगर ये ब्रेक हो जाता है और, और एक आ, क्यों मुश्किल है इसको ब्रेक करना, एक बात तो ये कि है रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट हो गया, बहुत बार इसने रेजिस्टेंस लिया फिर बहुत बार इसने सपोर्ट लिया, उल्टा कह रहा हूँ सॉरी, बहुत बार इसने सपोर्ट लिया फिर बहुत बार इसने रेजिस्टेंस लिया, अब फिर से ये सपोर्ट लेना स्टार्ट कर रहा है, पहली रीज़न ये। दूसरा रीज़न 50 डेज का मूविंग एवरेज भी यहीं पर है, तो अगर ये यहीं पर रहेगा तो 50 डेज के मूविंग एवरेज से भी इसको सपोर्ट मिल सकता है। और उसके बाद अगर ये फिर भी ब्रेक कर देता है तो यहाँ पे फिर जो ये ब्लैक लाइन है ये भी एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट है, ठीक है, एक आप कह सकते हो ट्रेंड में है सपोर्ट, तो यहाँ पे भी जो है अगर ये आता है तो सपोर्ट ले सकता है। अगर बहुत मतलब बहुत खराब सिनेरियो, अगर ये भी ये भी ब्रेक हो गया तो ये एक वीक सपोर्ट है, यहाँ पे भी ये सपोर्ट मिल सकता है इसको। और अगर ये भी ब्रेक हो गया तो then इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे पहले ये जो है सपोर्ट रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस था, तो यहाँ पे भी इसको रेजिस्टेंस मिल सकता है, ये भी स्ट्रांग है। एंड इसके बाद जो है ये भी ब्रेक हो गया तो यहाँ पे भी एक बहुत स्ट्रांग सपोर्ट है जो कि इसने दो तीन बार सपोर्ट दिया हुआ है। तो सवाल आता है क्या यहाँ तक आएगा, मतलब क्या ये सेंस बनता है? बिल्कुल नहीं सेंस बनता है, मुझे तो कोई सेंस नहीं लगता। अब सवाल आता है मुझे लगता क्या है, ठीक है, देखो होने का तो कुछ भी हो सकता है, होने का स्टॉक जो है वो करेक्ट होते होते कहीं भी जा सकता है या बढ़ते बढ़ते कहीं भी जा सकता है, ठीक है। और अगर ऊपर का भी सिनेरियो आपको पता ही है, अगर ये ब्रेक हुआ तो फिर ये रेजिस्टेंस, अगर ये भी वीक है तो अगर ये भी ब्रेक हो गया तो ये जो है कुछ ऐसे करके मान लो ऐसे ऐसे करके ब्रेक हो गया और यहाँ पे जो है ऐसे करके जो है रिटेस्ट आकर के ये ऊपर चला जाएगा और ऑल टाइम हाई बना देगा, ठीक है। सवाल ये आता है कि आपको क्या लगता है, मतलब मुझे क्या लगता है। पहली बात कोई रिकमेंडेशन नहीं है इस वीडियो में, मैं मुझे क्या लगता है मैं आपको उसका रीज़न भी बताऊंगा एंड इसका मतलब ये नहीं कि मुझे जो लगता है वही होगा, कुछ और भी हो सकता है, लेकिन क्यों लगता है वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि इसीलिए लगता है। देखो सबसे पहली बात कि यहाँ पे ये कंसोलिडेट कर रहा है तो बहुत कम चांस है ब्रेकडाउन का। अगर ब्रेकडाउन होता है तो इस लेवल को तोड़ने का मुझे बहुत कम चांस लगता है और मैक्स टू मैक्स मुझे लगता है यहाँ तक आएगा, ठीक है। बहुत अगर खराब हुआ तो यहाँ तक आएगा, इसके नीचे मुझे इसका कोई चांस नहीं लगता है इन सब का कि यहाँ तक का तो कोई चांस ही नहीं है मुझे, यहाँ तक का तो ये वीक है तो यहाँ तक का भी मुझे कोई चांस नहीं है। इसका भी, इस ब्लैक वाले ट्रेंड लाइन का भी चांस बहुत कम है कि यहाँ तक आए, बट हाँ यहाँ तक आ सकता है, चांसेस हैं अगर ये ब्रेकडाउन देता है तो। अगर ये ब्रेकआउट देगा, और मुझे लगता है ब्रेकआउट ही देगा क्योंकि काफ़ी दिन से ये जो है यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, तो अगर ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पे मुझे लगता है इसको रेजिस्टेंस मिलेगा और ये फिर से यहाँ पे आएगा एक बार रिटेस्ट करने के लिए, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि ये बहुत स्ट्रांग है। और या तो ये रेजिस्टेंस देगा या तो ये फंसेगा यहाँ पे, एक बार में ब्रेक करना बहुत मुश्किल है इसको मेरे हिसाब से। और बाकी इसके नीचे मैंने ये लेवल्स बनाए तो मैंने ऐसे ही बना दिए यार, बने हुए थे या बना दिए मैंने जो भी था, तो ये सब आप खुद ही सोचो यार, 224 से अगर 120 पे आ गया मतलब स्टॉक आधा हो गया लगभग, तो जब आधा हो गया तो अब उसके ऊपर सोचना होगा, उसके ऊपर आप ऐसे बिना कुछ सोचे समझे तो नहीं जा सकते ऑब्वियसली, तो ये भी बात है ना एक। तो जो भी है एट the end अगर मैं अगर आप मुझसे पूछोगे एवरेजिंग एंड फ्रेश बाइंग के लिए तो ये लेवल जो है एवरेजिंग के लिए मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। और आप यहाँ पे फ्रेश बाइंग भी कर सकते हो। सवाल आता है यार आप इतना यही बोल रहे हो फ्रेश बाइंग करने के लिए, मतलब मैं बोल नहीं रहा हूँ, मैं खुद बता रहा हूँ कि मैं यहाँ पे फ्रेश बाइंग भी कर सकता हूँ। अपॉर्चुनिटी तो है, मतलब छोटी अपॉर्चुनिटी है बट अपॉर्चुनिटी है। और अगर ये यहाँ पे आता है इस लाइन पे कुछ इस जगह पे, तो भी मैं अच्छे से फ्रेश बाइंग कर सकता हूँ, क्योंकि उसके नीचे आने का चांस मुझे नहीं लगता है। एंड ये भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, मैं हमेशा कहता हूँ ऐसा नहीं होना चाहिए कि मतलब स्टॉक यहाँ पे है और फ्रेश बाइंग का लेवल यहाँ पे है कि पहुँच ही ना पाए, ऐसा नहीं है। स्टॉक जो है जहाँ पे है फ्रेश बाइंग का लेवल उससे जस्ट नीचे भी हो सकता है। बस मेरा शर्त ये है मैं तब फ्रेश बाइंग करूँगा जब मुझे ये लगे कि वो लेवल टूटेगा नहीं। मुझे अपने आप पे जब बहुत ज़्यादा कन्विक्शन होगा तो मैं वहाँ पे फ्रेश बाइंग करूँगा या बल ज़्यादा मैं बाइंग करूँगा, जो भी है। तो और मैंने आपको बता दिया ये जो है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो इसी वजह से मैं यहाँ पे फ्रेश बाइंग भी कर सकता हूँ, एवरेजिंग भी कर सकता हूँ, दोनों के लिए मुझे अपॉर्चुनिटी लगता है। और एवरेजिंग के लिए तो और अच्छा अपॉर्चुनिटी है। खैर बस इन्हीं सब के साथ यार एंड करते हैं वीडियो को। अगेन कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जो मैंने बताया सिर्फ अपने बारे में बताया कि मैं क्या सोच रहा हूँ, और किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है। जो आपको करना है आपको खुद सोचना है, देखना है, समझना है, फिर करना है। एंड करता हूँ मैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। कमेंट कर सकते हो अगर आपको और भी कोई डाउट है तो, और भी किसी से भी रिलेटेड अगर कुछ भी डाउट है आप कमेंट कर सकते हो। एंड करते हैं वीडियो को। Bye bye and thanks for watching.